इस क्वेश्चन में हमसे प्रेसिडेंट रूल के बारे में पूछा गया है कि प्रेसिडेंट रूल जब स्टेट में इम्पोज किया जाता है तो क्या क्या चीज़ें जो है कैसे होती हैं, जिसमें पहला स्टेटमेंट ये पूछ रहे हैं कि स्टेट एग्जीक्यूटिव जो है इसको डिसमिस कर दिया जाता है प्रेसिडेंट रूल के समय। दूसरा स्टेटमेंट ये है कि प्रेसिडेंट जो है ये लॉज बनाते हैं स्टेट के लिए। तो यदि इस क्वेश्चन में हम देखें तो ये पहला स्टेटमेंट तो सही है, स्टेट एग्जीक्यूटिव को डिसमिस किया जाता है और प्रेसिडेंट जो लॉ बनाते हैं ये लॉ नहीं बनाते हैं, पार्लियामेंट लॉज बनाती है। जब प्रेसिडेंट रूल लगता है तो सारी जो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स होते हैं उस पर लॉ जो है पार्लियामेंट बना सकती है। यदि इसका एक्सप्लेनेशन हम देखें तो यहाँ वही चीज़ लिखी है कि प्रेसिडेंट रूल के समय जो है स्टेट एग्जीक्यूटिव डिसमिस हो जाती है, स्टेट लेजिस्लेचर को या तो फिर ये सस्पेंड कर देते हैं या फिर डिसॉल्व कर देते हैं, और पूरी जो ये एडमिनिस्ट्रेशन होता है प्रेसिडेंट करते हैं गवर्नर के थ्रू। और दूसरे स्टेट में प्रेसिडेंट रूल जब इम्पोज करते हैं तो पार्लियामेंट जो है इंपावर्ड हो जाती है लॉज बनाने के लिए स्टेट लिस्ट पे भी, और ये जो लॉज बनते हैं ये पार्लियामेंट जब जो है इस प्रेसिडेंट रूल को जब खत्म कर दिया जाता है उसके बाद भी जो है उसके बाद भी जो है प्रेसिडेंट रूल के खत्म होने के बाद भी ये लॉज ऑपरेटिव होते हैं, उसके बाद भी ये लागू होते हैं लॉज।